रादे रादे आप सभी को, जैक श्री किश्ना, आज की मेरी पोयम है, जिसका नाम है समाज का भैं इस पोयम में मैंने कुछ उर्दू सब्दों का इस्तमाल किया है, जिसका आर्थ मैं आपको अंत में बताऊंगे तो शुरू करते हैं तो शुरू करते हैं उदफ दे दे कर तुम फूल को पत्थर बना बैठे समाज की वहसे तुम क्या क्या कर बैठे चिंगारी तक नहीं थी वो तो और तुम आग लगा बैठे अब हसने को कहते हो जब जीभर रुला लिया नफस ए आसूदगी मिटा दी मेरी इतनी भी कमजोर नहीं थी जो आत्मत्याद की चिठ्थी सजा बैठे समाज की वहसे तुम क्या क्या कर बैठे चिंगारी तक नहीं थी वो तो और तुम आग लगा बैठे बस्त हूँ बस्ती का कैसे माफ करू तुम्हे तुम दिवाली पर बली चड़ा बैठे अब अश्रू नहीं लहू उगलती है आँखे तुम दवाल आने के बहाने रक्त सिवर चला बैठे तुम दवाल आने के बहाने रक्त सिवर चला बैठे समाज के भैसे तुम क्या क्या कर बैठे चिंगारी तक नहीं थी वो तो और तुम आग लगा बैठे आगे कभी याद आए मेरी तुम मरा मान श्मर्ण करना आत्म हत्या ना कहना इसे तुम आत्म हटा बैठे हायरे मानव इज़त लाज समाज के भैमे मीरा को वेश्य बता बैठे सुरक्षा कवच्था परिवार बिना सुने ही तलवार पैना बैठे अंतिम विंती है प्रभू से बेटी ना बनाना अगले जनम इससे अच्छा तो हे गोविंद सिला बना देते समाज के भैस से तुम क्या क्या कर बैठे चिंगारी तक नहीं थी वो तो और तुम आग लगा बैठे अब हर वजूद से भै है मुझे साया भी डरावना लगता है मेरा हाल क्या सुनाओं? मेरा हाल क्या सुनाओं? बहार गुंसुम मन में भावो का चक्रवात लिए बैठे बेसंद हुआ अब ना सुनानी गाथा किसी को तभी तो आदी रात में कलम उठा बैठे समाज की भैसे तुम क्या क्या कर बैठे? चिंगारी तक नहीं थी वो तो और तुम आग लगा बैठे बस्तिगी का आर्थ होता है सरल स्वेभाव नफस का आर्थ होता है आत्मा नफस ए आसूदगी का आर्थ है मन की सांती नक्स एक उदसी का मतलब होता है पवित्रता, उदफ का मतलब होता है प्रताण, मार्न, बस्त उर्दुई सब्द है जिसका आर्थ होता है बक्रा, और अंतिम, बेसंद का मतलब हुआ, बहुत हुआ, रादे रादे